Hello everyone, welcome to Bio Scholar. तो इस वीडियो में हम देखेंगे life science and biotechnology GATE का जो पेपर हुआ उसका आपका क्वेश्चन पेपर उसके साथ आंसर की भी आ गया, क्वेश्चन पेपर और आंसर की भी आ गया। तो क्वेश्चन का अगर लेवल मैं डिस्कस करूँ, सेम लास्ट ईयर जैसे था, इस बार भी लाइफ साइंस में बायोकेमिस्ट्री में आप कह सकते हैं थोड़ा थोड़ा चीज़ें ऐसे पूछा गया था, that was expected from this GATE exam. तो बायोटेक्नोलॉजी में बहुत ज़्यादा बायोप्रोसेस इंजीनियरिंग के ऊपर ध्यान दे रहा है, दिया जा रहा है। तो एक्सपेक्टेड कि नेक्स्ट ईयर भी ये लोग ऐसे ही पैटर्न फॉलो करेंगे। तो आप ये जो क्वेश्चन पेपर है, इस क्वेश्चन पेपर को एनालिसिस करके आपका नेक्स्ट ईयर का जो प्रिपरेशन है, जो लोग प्लान कर रहे हैं 2025 का प्रिपरेशन, वो स्टार्ट कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं लाइफ साइंस और बायोटेक्नोलॉजी दोनों जो पेपर्स हैं उसके बारे में, जो कट ऑफ रहने वाला है उसके बारे में मैं डिस्कस करूँगा। चलिए फिर शुरू करते हैं। तो पहले देखते हैं हम GATE life science का कट ऑफ। तो जो GATE life science है, GATE life science cut off, ये आप देखेंगे 2023, 22, और ये जो प्रीवियस ईयर कट ऑफ है दैट इन जनरल कैटेगरी आपका लाई करता है 32 टू 33 मार्क्स के ऊपर, इससे ज़्यादा इन जनरल नहीं जाता। तो इसलिए मैं जो एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, और देखिए ये this this cut offs are very dynamic. आप रिलेटिव परफॉर्मेंस के बारे में बात करें, अगर रिलेटिव परफॉर्मेंस सबका अच्छा हो गया तो कट ऑफ कैन इंक्रीज, पर मॉडरेट 35 से ज़्यादा नहीं गया है, आप देख सकते हैं 36 से ही, ही गया है 36.7, तो मैक्सिमम 33 से 36 तक ही जाएगा, इससे ज़्यादा नहीं जाएगा। और जो ओबीसी के लिए आप यहाँ से थोड़ा तीन चार पाँच चार नंबर रिड्यूस कर लीजिए, E W S and O B C के लिए ये कट ऑफ रहेगा 29 टू 30 मैक्सिमम नहीं। और एस सी एस टी के लिए और सात आठ नंबर कम कर लीजिए, तो 21 टू 22 ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ रहेगा। तो आई बात रैंक की, अब अगर आपका marks in around 56 to 60 के बीच आ रहा है तो आपका अच्छा खासा रैंक आएगा, टॉप 20 टॉप 10 में भी आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और जो टॉपर्स होता है, मैंने जो देखा है कि पहले जो रैंक्स होते हैं जैसे फर्स्ट रैंक सेकेंड रैंक, इन ये जो रैंक्स हैं they score a very high score, जैसे सत्तर, सौ में से 70 नंबर अगर आप ला पा रहे हैं तो your rank should be between top third, first second third में आप किसी जगह पोजीशन हो सकते हैं। मेरा जैसे सेवेंथ रैंक में मेरा स्कोर था 65 के आसपास, 66, मोर देन 60। तो if you are expecting more than this year जो रेंज में है, इस रेंज में अगर आपका मार्क्स है 56 टू 60, आप टॉप रैंक एक्सपेक्ट कर सकते हैं। uh, तो नेक्स्ट हम देखेंगे GATE biotechnology का प्रीवियस ईयर कट ऑफ। पहले इसको देख लेते हैं, ये भी लगभग सेम है 32 35 के आसपास। तो इस बार भी 32 34 के ही आसपास आएगा, इससे ज़्यादा डेविएट नहीं करता। और जैसे मैंने बोला तो O B C E W S के लिए और छः सात नंबर कम कर लीजिए, ट्वेंटी एट थर्टी के रेंज में आएगा, ट्वेंटी नाइन थर्टी के बीच में, और एस सी एस टी के लिए और सात number twenty one twenty two approx same जाएगा। क्योंकि GATE biotechnology के इस बार के पेपर में बायो प्रोसेस इंजीनियरिंग बहुत अच्छा खासा पूछा गया था और कुछ टेक्निकल क्वेश्चन पूछा गया था जो थोड़ा नॉलेज होगा, प्रैक्टिकल नॉलेज जो करते हैं, they they find easy for this question to solve. And relative आप यहाँ पे देखेंगे, अगर आपका रैंक, अगर रैंक आप एक्सपेक्ट करते हैं, जैसे मैंने बताया सेम एज लाइफ साइंस, तो फिफ्टी और सिक्सटी मार्क्स अगर आपका स्कोर आ रहा है that is very decent score, बहुत अच्छा स्कोर है। इससे भी कम है भी तो रैंक ठीक ठाक आ जाता है, टॉप हंड्रेड में तो आपका रैंक आ ही जाएगा। एंड uh, आपके ये जो रैंक्स हैं दैट विल अल्टीमेटली डिटरमाइन आप क्या करना चाहते हैं, एम टेक प्रोग्राम में एडमिशन लेना चाहते हैं या पी एच डी करना चाहते हैं। तो मैं सजेस्ट करूँगा, जो नेक्स्ट वीडियोज़ में मैं डिस्कस करूँगा कि आपका GATE का अपॉर्चुनिटी क्या है। आपका स्कोर कार्ड आ गया, कुछ देर बाद स्कोर कार्ड आ जाएगा आपका, ये आंसर की चैलेंज हो जाएगा, उसके बाद एक फ्रेश उन्होंने उन लोगों ने रिवाइज आंसर की भेजेंगे and they will release score card. Score card में आपका रैंक्स मेंशन होगा और आपका स्कोर मेंशन होगा। तो इसके बाद क्या करना है, इसके बाद आप अगर एम टेक करना चाहते हैं आई I T से, बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है, पी एच डी करना चाहते हैं तो तब भी आई I T आईजर्स में ये एडमिशन होता है, आईजर्स में एडमिशन होता है। तो उसके रिगार्डिंग हम बात करेंगे नेक्स्ट वीडियोस में कैसे आपको एप्लीकेशन करना है। तो आप थोड़ा इसको ध्यान रखिए कि अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो डिफरेंट आई आई टीज़ फॉर्म जल्दी ही रिलीज़ करना चालू कर देगा, क्योंकि ये जो एडमिशन होगा that will be in around June July, तो मार्च अप्रैल में ही एक्सपेक्टेड है, अप्रैल तक फॉर्म फॉर्म आ जाना चाहिए, फिलअप भी हो जाएगा, आपका इंटरव्यू मई जून में स्टार्ट हो जाएगा, मई जून जुलाई में। तो ये जो रेंज है इसके थोड़ा ध्यान रखना। तो अब आता है दूसरी बात कि इसके बाद क्या करना है। सपोज़ आपका एग्ज़ाम उतना अच्छा नहीं गया, so what is the next target that you should look forward. अब इसके बारे में मैं अगर डिस्कस करूँ, देखिए पहला चीज़ आप समझिए क्या क्या हो सकता है इसके बाद। तो पहला जो एग्जाम्स आ रहा है, नेक्स्ट जो एग्जाम्स है आपका that is D B T J R F. उसके लिए आप अगर टारगेट कर रहे हैं तो एग्ज़ाम ट्वेंटी अप्रैल को होने वाला है, तो you can start preparing from now, क्योंकि D B T J R F एक बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है। जैसे रिसेंटली आर सी बी ने लॉन्च किया है एक B R I C R C B joint programme. यहाँ पे डिफरेंट आर सी बी के जो डिफरेंट एफिलिएटेड इंस्टीट्यूट हैं डी बी टी के अंडर में, तो they are offering approx seventy seats. ये नंबर जो देख रहे हैं ना, सत्तर सीट है, बहुत ह्यूज नंबर है। इसका एक चैनल है, जो पहला चैनल है जिसमें आपको फेलोशिप चाहिए, जैसे सी एस आर हो या डी बी टी हो। तो मैं इसलिए बता रहा हूँ जिस जिन लोगों का डी सी एस आर ख़राब गया है, so they have this high chance to get a seat by this D B T J R F, क्योंकि D B T J R F का क्वेश्चन बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड होगा, आपको नॉलेज चेक किया जाता है, so you should learn each and every concept. यहाँ पे कंसेप्चुअल क्लैरिटी होना चाहिए और question straight cut one liner होता है, तो ये बहुत एक अच्छा अपॉर्चुनिटी है जो आपको देखना चाहिए।
और उसके साथ साथ जो नेक्स्ट सी एस I R आने वाला है जून के लिए, उसके लिए आप पढ़ना चालू कर दीजिए। जो लोग सीरियस प्रिपरेशन करना चाहते हैं, आई वुड सजेस्ट कि आप लोग पहले से अगर सिक्स मंथ हैं, देखिए सिक्स मंथ कहाँ से चला जाएगा ये आपको भी पता नहीं चलेगा, सिक्स मंथ से भी कम है। So it's very crucial time. आप अगर अच्छे से तैयारी करते हैं सी एस I R जून, पहले इस एग्ज़ाम को टारगेट कीजिए। जो भी देख रहे हैं D B T J R F ज़रूर से ज़रूर फॉर्म भरना है। फॉर्म फिलअप चालू हो गया एंड ट्वेंटी अप्रैल को एग्जाम्स है, तो prepare for the upcoming June C S I R NET. And इसके साथ साथ मैं गाइड करूंगा डी बी टी के लिए आपका क्या क्या इंपॉर्टेंट पोर्शन है, ये मैं नेक्स्ट वीडियोस में मैं बताऊंगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट एरिया जिसको आपको फोकस करना है ज़्यादा से ज़्यादा। सो, इस वीडियो में मैं इतना ही रख रहा हूँ। और जाने से पहले एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा कि दिस जर्नी इज़ कंटिन्यूअस, तो आपको पढ़ना है। ऐसा नहीं है आप एक एग्ज़ाम में अच्छा रैंक नहीं ले, ले पाए या सी एस I R में uh, अच्छा परसेंटाइल नहीं आया तो आप डिमोटिवेट हो जाएंगे। ऐसा नहीं है कि आपका जो ये लॉन्ग टर्म पढ़ाई है यही काम आएगा। So that's the only way you can do. आप अपनी तरफ से खाली पढ़ ही सकते हैं, है ना। और अच्छे से क्वेश्चन सॉल्व कीजिए, कंसेप्चुअल क्लैरिटी रखिए, बुक्स पढ़िए, स्टैंडर्ड बुक्स, अच्छे अच्छे स्टैंडर्ड बुक्स बहुत सारे अवेलेबल हैं रिसेंटली, आपको बहुत एक क्लिक में मिल जाएगा। तो बुक्स पढ़िए, नोट्स बनाइए अपने हिसाब से, लिखिए क्वेश्चंस को, प्रैक्टिस कीजिए। यही आपका डेली शेड्यूल होना चाहिए। Keep studying and thank you for watching this video. हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस में, हम बात करेंगे D B T J R F कैसे आप टारगेट कर सकते हैं और उसको कैसे अचीव कर सकते हैं, और उसके साथ साथ मैं GATE का अपॉर्चुनिटीज़ के बारे में भी बताऊंगा नेक्स्ट वीडियोस में। So stay tuned for the next video. Thank you for watching Bioscholar.